आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shivani art classes में। तो फाइनली जिस चीज़ का आप सभी को बेसब्री से इंतज़ार था, तो आपकी ऑफिशियल आंसर की जारी हो चुकी है और इसका पोस्ट भी मैंने सुबह सुबह कर दिया था। तो आज हम अभी इस वीडियो में ऑफिशियल आंसर की से आंसर को मैच करेंगे और आप सभी भी अपने आंसर मिला लीजिएगा, जिससे आप अपने नंबर को गेस कर पाएंगे कितने कट ऑफ आपके रहेंगे। तो यहाँ पे जिन्होंने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको आर्ट की प्रिपरेशन कराई जाती है, चाहे वो आपके टीजीटी हो, PGT, KVS, NVS, DSSB, Uttarakhand LT, UP LT art, तो जहाँ की भी आर्ट की प्रिपरेशन बीएफए, एमएफए आप कर रहे हैं तो इस चैनल पे आपको सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है। तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सेट सी हम करवा रहे हैं, ठीक है, आप ध्यान रखिएगा ये है सेट सी और क्वेश्चन तो सभी में वही होते हैं, बस थोड़ा सा क्रम अलग होता है। तो यहाँ पे सेट सी वाले जो हैं वो अपना आंसर मैच कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, आप बिल्कुल देखें ध्यान से और क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें। जिनका सिलेक्शन इसमें हो जाता है तो बहुत अच्छी बात, नहीं होता है तो आप नेक्स्ट एग्जाम की प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दें, ऐसा मेरा कहना रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अर्नेस्ट बीनफील्ड हैवेल कौन थे? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है, ऑप्शन बी कला इतिहासकार, यानी कि अर्नेस्ट बीनफील्ड हैवेल, यानी कि आपके ई वी हैवेल, ठीक है, शॉर्ट नेम उनका है ई वी हैवेल और ये कला इतिहासकार हैं। ये क्वेश्चन कई बार मैंने कराया भी है चैनल पे। जितने भी प्रश्न आए हैं इस एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आए हैं। कुछ लोगों का कहना है पेपर टफ है, कुछ लोग कह रहे हैं पेपर इजी है, लेकिन मैं कहूँगी ना ही पेपर टफ था ना ही इजी था, बिल्कुल मीडियम था और यहाँ पर हर तरह के प्रश्न पूछे गए हैं, आपके सिलेबस से भी हैं। तो आप तैयारी अपनी ऐसी रखिए कि किसी भी तरह से पेपर आए और आप उसे क्रॉस करें। तो दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर ली कार्बुसियर कौन था? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, एक वास्तुकार, ठीक है, आप अपना आंसर मिलाते हुए चलिए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। तो दादावाद का दादा शब्द किसने चुना था? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका option B Tristan Tzara. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, फिलिप्पो टोमासो मैरिनेटी कौन था? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भविष्यवाद का घोषणा पत्र निर्माता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा हिंदू धर्म का मंदिर भारत में नहीं है? तो यहाँ पे राइट आंसर ए हो जाएगा अंकोर वाट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पर, पिकासो की कौन सी पेंटिंग भारतीय डाक टिकट पर छपी थी? ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तीन संगीतज्ञ। तीन संगीतज्ञ जो पेंटिंग थी ये भारतीय डाक टिकट पर छपी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय सौंदर्य शास्त्र में ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option A Anandavardhana. Next question, क्वेश्चन नंबर एट है, भारत में मध्य पाषाण काल का टाइम पीरियड कितने तक माना जाता है? तो यहाँ पर ऑफिशियल आंसर की में इसका राइट आंसर ऑप्शन बी आयोग ने सही माना है चार हज़ार ईसा पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, चित्रकार मनोहर किस लघु चित्र शैली के चित्रकार थे? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मेवाड़ शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, king of the dark chamber नामक म्यूरल किस शहर में बना हुआ है? तो इसका आंसर है option A Lucknow. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसने हास्य व्यंग्य चित्रों का निर्माण किया? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गगनेंद्र नाथ टैगोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कांगड़ा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार, राइट आंसर यहाँ पर सी है मोला राम। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैल की प्रसिद्ध आकृति मोहनजोदड़ो में किस रूप में मिलती है? तो आयोग ने यहाँ पर ऑप्शन सी राइट माना है ताम्र मोहर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बांग्लादेश का जन्म शीर्षक चित्र किसके द्वारा बनाया गया? तो यहाँ पे राइट आंसर ए है के के Hebbar. Next question, question number fifteen है, black pages of the Indian Republic चित्र श्रृंखला के चित्रकार हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा option A Ranveer Singh Bisht. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, फारसी में अनुवाद महाभारत को जाना जाता है। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा रज्मनामा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांवरी चित्र किसने बनाया? तो राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा Badrinath Arya. Next question, question number eighteen है, निम्नलिखित में से कौन जहांगीर के दरबार का चित्रकार नहीं है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी बसावन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुगल काल में जानवरों और पक्षियों के चित्रण का विशेषज्ञ कौन था? तो राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा उस्ताद मंसूर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें कौन मूर्तिकार नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पर right answer option D Jai Jharotia. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, डॉल शीर्षक वाली श्रृंखलाबद्ध चित्रों का निर्माण किसने किया? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option C Vikas Bhattacharya. Next question, Navlakha मंदिर किस वंश द्वारा निर्मित कराया गया? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सोलंकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाहौस स्कूल स्थित था, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये जर्मनी में था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांथा टेक्सटाइल का लोक रूप है, यह कहाँ से है? Right answer C Bengal. Next question, Geet Govind के लेखक हैं, तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option B Jaydev. Next question देखते हैं, कला में संतुलन है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर ऑप्शन सी माना है आयोग ने, यानी कि कृति में स्थायित्व का भाव। ठीक है, right answer C. Next question, Ellora में इंद्र सभा के नाम से किस गुफा को जाना जाता है? राइट आंसर ऑप्शन सी गुफा नंबर बत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस नगर में है? राइट आंसर यहाँ पे option D Bhagalpur. Next question, सत्रह सौ तीस में रचित गीत गोविंद के साथ ही किसके उद्भव को मानते हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बसोहली शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, कला विमर्श पुस्तक के संपादक हैं। तो यहाँ पे right answer option D Awadhesh Mishra. Next question, निम्नलिखित में से चक्राकार रेखाएं कौन सा प्रभाव छोड़ती हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा गति। Next question, question number thirty two है, अपनी कृतियों में बिंदी का प्रयोग कौन करता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारती खेर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इनमें से किस मुगल चित्रकार ने भारतीय देवी देवताओं का चित्रण किया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी दसवंत। ठीक है, next question, question number thirty four, company शैली का चित्रकार कौन है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option D Tilly Kettle. Next question thirty six thirty five देखिए, माइकल एंजेलो की प्रसिद्ध मूर्ति डेविड किस सन में बनाई गई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पंद्रह सौ चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बाबरनामा की सचित्र प्रतियां किसने तैयार कराई? तो इसका राइट आंसर होगा option C Akbar. Next question, Mahatma Gandhi संस्थान मॉरिशस में किस कलाकार ने म्यूरल बनाया? तो यहाँ पर right answer option A Satish Gujral. Next question, question number thirty eight है, द नाइट कैफे किस कलाकार की रचना है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा option D Van Gogh. Next question, Vivan Sundaram ने किस कला संस्थान में अध्ययन किया? तो यहाँ पर right answer option C Lalit Kala Sankai MSU Baroda. Next question, कौन सा राजनेता कार्टूनिस्ट भी था? तो right answer option C Bal Thackeray. Next question, किसी वस्तु के स्पर्श से हुआ विशिष्ट अनुभव क्या कहलाता है? राइट आंसर ऑप्शन डी पोत यानी कि texture. Next question, question number forty two, Sindhu घाटी सभ्यता में चित्र अवशेष ज़्यादातर किस रूप में प्राप्त होते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन ए बर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाघ की पांचवी गुफा का नाम क्या है? तो पांचवी गुफा का नाम है यहाँ पर पाठशाला। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन ए पाठशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कामसूत्र के टीकाकार कौन है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यशोधर पंडित। बहुत से लोगों ने इसका आंसर बी लगा दिया है क्योंकि वो मिस्टेक से कामसूत्र को देख के झट आंसर ऑप्शन बी लगाते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी होगा Yashodhar Pandit. Next question forty five, George Braque का चित्र वायोलिन एंड कैंडल स्टिक किस कला आंदोलन का उत्कृष्ट उदाहरण है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी घनवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस चित्रकार का ओलियोग्राफ से संबंध है? Right answer option A Raja Ravi Varma. Next question, Tate Modern art, Tate Modern gallery कहाँ पर है? तो टेट मॉडर्न गैलरी जो है ये लंदन में है। यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा लंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिंदु चित्र श्रृंखला किसने बनाई? तो बिंदु चित्र श्रृंखला जो है ये एस एच रजा की है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option C S H Raza. Next question, Mohenjodaro की नर्तकी कहाँ पर संग्रहित है? राइट आंसर ऑप्शन ए राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, समकालीन भारतीय चित्रकला हुसैन के बहाने के लेखक हैं? Right answer option B Ashok Bhowmik. Next question, इनमें से किसने मीराबाई भीति चित्र चित्रित किया है? Right answer option B Nandlal Bose. Next question, Sarnath स्तंभ में बने चार पशुओं के नाम है? राइट आंसर ऑप्शन सी वृषभ, गज, घोड़ा और शेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगीतकारों की मुखाकृतियों के लिए प्रसिद्ध हैं? Right answer option D Sarbari Roy Chowdhury. Next question, Gupta काल की मूर्तियों में यमुना नदी के वाहन के रूप में किस जीव को दिखाया गया है? Right answer option B Kurma. Next question, किस कलाकार ने भारत माता नामक चित्र का सृजन किया? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Abanindranath Tagore. Next question, Bharat में लघु चित्रों के जनक के रूप में किसे माना जाता है? Right answer option D Pal. Next question, Jogimara की गुफाएं स्थित हैं? तो right answer option D Chhattisgarh. Next question, किस शहर में प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर स्थित है? Right answer option B Madurai. Next question, Akbarnama Akbar का अधिकृत जीवन परिचय है जो किसके द्वारा चित्रित किया गया? तो राइट आंसर ऑप्शन डी बसावन। और ये पीजीटी 2016 से क्वेश्चन लिया गया है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा कि पुराने क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना बहुत ही आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस पेपर में पीजीटी 2016 से बहुत सारे प्रश्न आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉन कांस्टेबल संबंधित हैं? तो यहाँ पर right answer option D English romantic painting. Next question, the Pahari miniature painting के लेखक हैं? Right answer option B Karl Khandelwal. Next question देखते हैं, अजंता गुफाओं की अनुकृतियां किसने तैयार की? Right answer option C Asit Kumar Haldar. Next question, Sanchi स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है? तो right answer option C Brahmi. Next question, निम्नलिखित में से दिल्ली स्थित त्रिवेणी कला संगम की स्थापना किसने की थी? Right answer option C K S Kulkarni. Next question, question number sixty five, निम्नलिखित में से अजंता के किस गुफा संख्या में मरती राजकुमारी चित्रित है? राइट आंसर ऑप्शन ए गुफा संख्या सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्नानमग्न युवतियों के चित्रकार कौन है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी सेजा। ठीक है, right answer option C. Next question, देवी प्रसाद राय चौधरी एक भारतीय मूर्तिकार, चित्रकार एवं के संस्थापक अध्यक्ष रहे। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, ललित कला अकादमी के ये संस्थापक अध्यक्ष रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षितींद्रनाथ मजुमदार तकनीक में सिद्धहस्त है, तो right answer option C wash तकनीक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, के एस कुलकर्णी का जन्म बेलग्राम कर्नाटक में हुआ, जो से संबंध रहे, तो right answer option B Kashi Hindu Vishwavidyalaya Varanasi. Next question, Mohenjodaro से प्राप्त नृत्यांगना की मूर्ति की लंबाई क्या है? Right answer option A ten point five centimetre. Next question, Madhubani चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन बी प्राकृतिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा की गुफाएं किसने बनाई? Right answer option D Rashtrakuta. Next question, अपभ्रंश शैली के चित्र इनमें से किन पोथियों में प्राप्त होते हैं? Right answer option A Geet Govind. Next question, a brush with life किसकी आत्मकथा है? Right answer option B Satish Gujral. Next question, Satyajit Ray की फ़िल्म द इनर आई संबंधित है? Right answer option D Vinod Bihari Mukherjee. Next question, हाशिया बनाकर चित्रण करना किस शैली का प्रभाव है? राइट आंसर ऑप्शन बी फारसी शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की पत्रिका क्या है? राइट आंसर ऑप्शन ए समकालीन कला। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कलाकार अपने स्टील के बर्तनों से बने इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध है? तो right answer option C Subodh Gupta. Next question, इनमें से कौन सा रंग द्वितीयक रंग समूह का नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी पीला। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा कृष्णा नदी के किनारे स्थित है? Right answer option A Sittanavasal. Next question, oil colour में बाइंडर की तरह प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर right answer option B linseed oil यानी कि अलसी का तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मारविजय की मूर्ति अजंता की किस गुफा में है? राइट आंसर ऑप्शन डी गुफा संख्या twenty six. Next question, A Ramachandran की चित्र श्रृंखला है? Right answer option C Yayati. Next question, Pachmarhi गुफाएं से जुड़ी है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी पांडवों से जुड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस गुफा में कैलाश मंदिर स्थित है? Right answer option C Ellora गुफा नंबर सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक डच ड्राफ्ट्समैन कलाकार एवं प्रिंटमेकर की प्रसिद्ध कृति तीन गायक जिसे चित्रित किया गया है, तो right answer option C Rembrandt के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शकुंतला किसका प्रसिद्ध चित्र है? राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा Raja Ravi Varma. Next question, sand artist के रूप में कौन जाना जाता है? यहाँ पर right answer option B Sudarshan Patnaik. Next question, इनमें से कौन मूर्तिकार है? तो यहाँ पे right answer option A S G Shrikhande. Question number ninety पे आ चुके हैं। Government school of art Kolkata की स्थापना किस वर्ष हुई? राइट आंसर ऑप्शन ए अठारह सौ चौंसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता की चैत्य गुफाओं का उद्देश्य क्या था? राइट आंसर ऑप्शन बी पूजा हेतु। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू है, नेकचंद रॉक गार्डन कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चंडीगढ़। ठीक है, ये चंडीगढ़ में है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने सर्वाधिक स्थापत्य कला पर ध्यान दिया? तो बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी, ठीक है, शाहजहां। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कला के हस्ताक्षर पुस्तक के लेखक हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ज्योतिष जोशी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 95, अति यथार्थवाद को इसका नाम और घोषणा पत्र किसने दिया? तो राइट आंसर यहाँ पर option C Andre Breton. Next question, भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में किसने चित्रित किया? Right answer option C Amrita Shergill. Next question, मुर्गे की लड़ाई प्रसिद्ध चित्र किस कलाकार का है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option C K K Hebbar. Next question, sunrise impressions का चित्रकार कौन है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्लॉड मोने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पहाड़ी लघु चित्र शैली के चित्रों को किस मूल नाम से जाना जाता है? Right answer option A Rajput चित्र। Next question, question number hundred है, रतन परिमु किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन ए कला समीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैलेट का प्रयोग में किया जाता है, किसमें किया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन बी चित्रकला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस प्राचीन ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें भारतीय कला के छह अंगों का उल्लेख किया गया है। तो right answer option C Jayamangala. ठीक है, right answer option C Jayamangala. Next question, question number 103, Sittanavasal गुफा का, सित्तनवासल गुफा चित्रों का विषय किससे संबंधित है? तो यहाँ पे right answer option C Jain धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौर पंचाशिका किसके द्वारा लिखा गया? Right answer option B Bilhana. Next question देखते हैं, बादामी गुफा चित्रों की प्रतिकृतियां ललित कला अकादमी के निमंत्रण पर किस चित्रकार ने बनाए हैं? तो right answer option D J M Ahivasi. Next question, Pal शैली के अंतर्गत चित्रित होने वाला ग्रंथ कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन डी अस्त्र सहस्त्रिका। फिर से देख लीजिए, Ashta Sahasrika Pragya Paramita. Next question 107 है, सेलिब्रेशन ट्रिप्टिक को एक्रेलिक में चित्रित करने वाले चित्रकार का नाम है। Right answer option C Tyeb Mehta. Next question, तराशे गए चमकीले हथियारों के औजार कहाँ हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी नौ पाषाण काल। क्वेश्चन नंबर 109 है, एम एफ हुसैन द्वारा निर्मित महाभारत श्रृंखला के चित्रों का सतह क्या है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हस्तनिर्मित कागज। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हुलास लाल किस शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था? ठीक है, हुलास लाल किस शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कंपनी शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 111 नंबर देखिए, अकबर कालीन तूतीनामा में कितने चित्रों का संग्रह है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर ऑप्शन डी 103। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहांगीर की पत्नी नूरजहां का संबंध निम्नलिखित में से किस वस्त्र कला से था? तो इसका राइट आंसर है option A chikankari. Next question देखते हैं, न्यूटन ने प्रकाश के सात रंगों का वैज्ञानिक चक्र प्रस्तुत किया। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए 1660 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक प्रिंट मेकिंग कलाकार है? Right answer option A Anupam Sood. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रागैतिहासिक कला केंद्र से गैंडे का आखेट करते हुए शिकारी का चित्र प्राप्त हुआ है? तो right answer option D Harni Haran. Next question, भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद का संस्थापक कौन था? Right answer option C Maulana Abul Kalam Azad. Next question है, नर्मदा नदी के उद्गम के पास कौन सी प्रसिद्ध चित्रगुफा स्थित है? Right answer option C Jogimara. Next question, लाजवर्द लेपिस लाजुली का रंग क्या है? राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी तीव्र नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संथाल महिला किस चित्रकार की कृति है? तो right answer option B Yamini Rai. Next question, Meghdoot चित्र श्रृंखला का चित्रकार कौन है? तो यहाँ पे right answer option B Harihar Lal Medh. Next question है, मार्ग पत्रिका के संपादक थे? तो right answer option A Mulk Raj Anand. Next question, विश्व का सबसे बड़ा स्तूप कहाँ है? तो right answer option C Java. Next question, पक्षियों का चितेरा किसे कहा जाता है? यहाँ पे right answer option D Devaki Nandan Sharma. Next question, Tanjore चित्र शैली किन राजाओं के संरक्षण में फैली? Right answer option B Chola. Next question, वृक्ष बनाने के लिए मशहूर कलाकार का नाम है? Right answer option A Sunil Das. तो फ्रेंड्स ये थे 125 क्वेश्चन, ये सेट सी का सभी क्वेश्चन है, तो आप लोग अपने क्वेश्चन को मिला सकते हैं। और साथ ही अगर आपके नंबर अच्छे आ रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो आप नेक्स्ट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी अभी से स्टार्ट कर दीजिए। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस वीडियो, इस चैनल पर आपको आर्ट से रिलेटेड सभी जानकारी दी जाती है और सभी प्रिपरेशन कराई जाती है, चाहे वो TGT, PGT, KVS, NVS, DSSB, किसी भी आर्ट की एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप करना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़े रहें और अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.